नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS academy पर। और आज की इस वीडियो में हम NEET आईआईटी से संबंधित टॉपिक लेकर आए हैं। इस वीडियो से हम कक्षा 12 का सेकंड चैप्टर स्थिर वैद्युत विभव एवं धारिता को स्टार्ट करने जा रहे हैं। और आज के इस वीडियो में हम विद्युत विभव ELECTRIC POTENTIAL के बारे में संपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। इस वीडियो में आप देखेंगे कि स्थिर वैद्युत विभव होता क्या है, इससे संबंधित सूत्र देखेंगे, मात्रक विमा की यहाँ पर हम चर्चा करेंगे। साथ में हम विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत विभव के मध्य संबंध स्थापित करने वाले हैं। विभिन्न आवेशों के निकाय के कारण से उत्पन्न विद्युत विभव के व्यंजक यहाँ पर देखने वाले हैं। साथ में इन सभी बिंदुओं पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी यहाँ पर सोल्व करेंगे, हल करेंगे। तो ये जो आज का हमारा वीडियो है वो विद्युत विभव पर आधारित है, इससे संबंधित ही है। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे विद्युत विभव के बारे में, ELECTRIC POTENTIAL के बारे में, कि विद्युत विभव होता क्या है, ELECTRIC POTENTIAL कहते किसे हैं। ये वैसे आपने कक्षा 10 में थोड़ा सा बेसिक पढ़ लिया था, डेफिनेशन वही है जो आपने कक्षा 10 में पढ़ी है। चलिए एक बार ध्यान देंगे। यहां पर हम एक्चुअल में करते क्या है, एक आवेश लेंगे और उस आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लेकर आएंगे। तो लाने में जो भी काम करना पड़ता है उसी काम को ही, उसी कार्य को ही हम विद्युत विभव कहते हैं। चलिए डेफिनेशन क्या है, ये जैसे हमारे पास में अनंत है और इस अनंत से हम कोई आवेश लेकर चल रहे हैं Q0। अनंत से इस आवेश को यहां पर हमारे पास में कोई विद्युत क्षेत्र है, ये क्या है, विद्युत क्षेत्र, आवेशों का निकाय है, वो एक समान या असमान विद्युत क्षेत्र यहां पर क्रिएट करा। हो सकता है इधर जैसे कोई आवेश है कैपिटल क्यू, और ये कैपिटल क्यू यहां पर क्या क्रिएट कर रहा है, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न कर रहा है। तो इस विद्युत क्षेत्र में हम इस Q0 को लेकर आ रहे हैं, कहां से लेकर आ रहे हैं, अनंत से लेकर आ रहे हैं। तो अनंत से विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी बिंदु A तक हम इसको लेकर आ रहे हैं। तो किसी आवेश Q0 को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो भी काम करना पड़ता है उस काम को ही हम विद्युत विभव कहते हैं, ELECTRIC POTENTIAL कहा जाता है। क्लियर? देखिए डेफिनेशन मैं आपके सामने रख देता हूं कि एकांक धनावेश को या प्रति एकांक, क्योंकि इसको हम देखो अभी फॉर्मूले से हम पुट कर देंगे, प्रति एकांक धनावेश को, एकांक धनावेश को अनंत से अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक, विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य, लाने में किया गया कार्य विद्युत विभव कहलाता है। विद्युत विभव कहलाता है। देखिए जो मैंने डेफिनेशन लिखी है इसी अकॉर्डिंग है, इसका जो फॉर्मूला है विद्युत विभव को V से लिखा जाता है, W अपॉन में Q not, Q zero. देखिए यहां पर हम ये जो W है वो है बाह्य कार्य, एक्सटर्नल वर्क डन, कि हम लेकर आ रहे हैं, बाह्य निकाय इसको लेकर आ रहा है, विद्युत क्षेत्र तक हमारे द्वारा लाया गया है, इसलिए इसको हम बाह्य कार्य एक्सटर्नल वर्क डन कहेंगे। कहां से लेकर आ रहे हैं? अनंत से बिंदु ए तक लेकर आ रहे हैं। कौन से आवेश को लेकर आ रहे हैं? Q0 को लेकर आ रहे हैं। तब विभव V बराबर हो जाएगा W A infinite upon Q naught. ये इसका फॉर्मूला है, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ही हमने इसको लिखा है। अब देखिए यहां से कुछ चीजें क्लियर कर लीजिए कि अनंत का जो विद्युत विभव है वो शून्य लिया जाता है। अनंत का विद्युत विभव कितना लेकर चलते हैं? शून्य लेकर चलते हैं। क्लियर। साथ में पृथ्वी का भी विद्युत विभव शून्य माना जाता है। इन दोनों चीजों को क्लियर कर लीजिए कि पृथ्वी और अनंत पर विद्युत विभव शून्य लिया जाता है। ठीक है, तो यहां पर मैं आपके सामने पुट कर देता हूं, पृथ्वी व अनंत पर विद्युत विभव शून्य लिया जाता है, विद्युत विभव शून्य लिया जाता है। देखिए यहां से जो फॉर्मूला है इसे आप देखेंगे, W कार्य है जो कि एक अदिश राशि, आवेश भी एक अदिश राशि, देन जो विद्युत विभव है वो भी एक अदिश राशि होती है। क्लियर। तो ये एक अदिश राशि होती है, हालांकि ये धनात्मक और ऋणात्मक हो सकती है अदिश राशि, जो कि अदिश राशि होती है। ठीक है, हालांकि ये दो प्रकार की विद्युत विभव को हम कितने भागों में डिवाइड कर सकते हैं? दो भागों में। इसके चिन्ह के आधार पर हम इसको दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। विभव के देखिए प्रकार देखेंगे, विभव के प्रकार। पहला जो विभव है वो है धनात्मक विभव। धनात्मक विभव, और धनात्मक विभव धनावेश के कारण से उत्पन्न होता है। जो निकाय है उस पर जो आवेश है वो है धनात्मक, तो धनात्मक विभव क्रिएट होगा, उत्पन्न होगा तो धनावेश के कारण। किस वजह से क्रिएट होता है? धनावेश के कारण से उत्पन्न होता है। सेकंड जो पार्ट है वो है ऋणात्मक विभव। ऋणात्मक विभव, और जो ऋणात्मक विभव है वो ऋणावेश की वजह से उत्पन्न होता है। किस वजह से क्रिएट होगा? ऋणावेश के कारण। क्लियर? यहां पर ये जो आप फॉर्मूला देख रहे हैं, इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आप देखेंगे इसका मात्रक और विमा। चलिए मात्रक देखें। V का मात्रक वही होगा जो W अपॉन में Q का मात्रक होगा। W अपॉन में Q का मात्रक। W यहां पर कार्य है जिसका मात्रक होता है जूल। इसका मात्रक क्या होता है? जूल। Q यहां पर आवेश है और आवेश का मात्रक होता है कुलाम, तो जूल प्रति कुलाम इसका मात्रक होगा और इसे हम वोल्ट कहते हैं विद्यार्थियों। इसे ही क्या कहा जाता है? वोल्ट कहा जाता है। यह ऐसा ही मात्रक है इसका। ठीक है, मैं यहां पर सीजीएस पद्धति में इसके मात्रक की बात करूं तो सीजीएस पद्धति में देखिए इसका मात्रक होता है stat volt. Stat volt CGS पद्धति में इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट कह सकते हैं। और एक जो स्टेट वोल्ट होता है वो 300 वोल्ट के बराबर होता है। एक जो स्टेट वोल्ट होता है वो 300 वोल्ट के इक्वल होगा। क्लियर? बात यहां पर करते हैं वी की वीमा। तो देखिए वी की वीमा क्या होगी, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ही W की जो वीमा है, कार्य है M1 L2 T minus two, Q आवेश है बट्टे से ऊपर जाएगा, देन फाइनली इस V की वीमा क्या निकल कर आएगी, M1 L2 T minus three A minus one इसकी वीमा होगी। क्लियर? यदि आपको एक वोल्ट की डेफिनेशन पूछें, यहां से एक वोल्ट की जो डेफिनेशन है वो किसके इक्वल हो जाएगी, देखिए एक वोल्ट बराबर हो जाएगा एक जूल प्रति एक कुलाम। देखिए डेफिनेशन समझें कि एक कुलाम आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य यदि एक जूल है तो विद्युत विभव कितना होगा, एक वोल्ट होगा। कि प्रति एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य यदि एक जूल है तो विद्युत विभव एक वोल्ट होगा। क्लियर? समझ में आ जाना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर हमने विद्युत विभव की बेसिक जानकारी ले ली है। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर अब हम देखेंगे विद्युत विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के मध्य संबंध। जो मैं आपको रिलेशन बताने जा रहा हूं काफी महत्वपूर्ण रिलेशन है। विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव दोनों के बीच में क्या रिलेशन होता है यह हम देखने जा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लेंगे विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत विभव के मध्य आपस में क्या रिलेशन होता है। विद्युत क्षेत्र जिसको हम ई से लिखते हैं, वह विद्युत विभव में संबंध, विद्युत विभव में संबंध, दोनों के बीच में क्या रिलेशन होता है। ठीक है, विद्युत विभव को हम वी से पुट करते हैं, विद्युत क्षेत्र को ई से पुट किया जाता है। देखिए विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत विभव दोनों के मध्य आपस में रिलेशन स्थापित करने से पूर्व यहां हम विभव प्रवणता एक नया पद परिभाषित कर लेते हैं कि विभव प्रवणता पोटेंशियल ग्रेडियंट होता क्या है। प्रवणता का मतलब होता है ढाल, पोटेंशियल ग्रेडियंट विभव प्रवणता। कई बुक्स में इसको अक्ष से पुट करते हैं। देखिए प्रवणता का मतलब है किसी राशि में दूरी के साथ में परिवर्तन। तो विभव प्रवणता का मतलब यहां पर हो गया है दूरी के साथ में, दूरी के साथ में विभव के मान में परिवर्तन को हम विभव प्रवणता कहते हैं। तो दूरी के साथ विभव में परिवर्तन की दर क्या कहलाती है? विभव प्रवणता कहलाती है। दूरी के साथ में विभव में परिवर्तन की दर, दूरी के साथ विभव में परिवर्तन की दर, विभव में परिवर्तन की दर, विभव में परिवर्तन की दर है, उसको हम विभव प्रवणता कहते हैं, पोटेंशियल ग्रेडियंट कहा जाता है। क्लियर? तो देखिए विभव प्रवणता को हम और क्या पुट कर सकते हैं, विभव प्रवणता जिसको हम dV बाई डी आर से पुट करेंगे। dV बाई डी आर मतलब ये यहां पर हमारे पास में है दूरी, आर किसको रिप्रेजेंट कर रही है, दूरी को, v यहां पर विभव को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो विभव में दूरी के साथ में जो परिवर्तन होता है उसी को हम विभव प्रवणता कहते हैं। देखिए यहां से आप इसका मात्रक देख सकते हैं, वोल्ट प्रति मीटर। सारी चीजें क्लियर कर लेनी है। तो आ, मात्रक तो इसका क्या होगा विभव प्रवणता का, वोल्ट प्रति मीटर। क्लियर। और ये जो मात्रक है वो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का भी मात्रक होता है, हम ये जानते हैं। तो देखो मैं आपको यहां पर क्लियर कर दूं कि ये जो राशि है एक सदिश राशि है। कैसी राशि है? सदिश राशि है, और जिसकी दिशा, जिसकी दिशा ई के विपरीत होती है, मतलब विद्युत क्षेत्र के विपरीत होती है, विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत दिशा में इसकी डायरेक्शन होगी। क्लियर। अब मैं यहां पर बात करूंगा कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और वी के बीच में क्या रिलेशन होता है, या विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभव प्रवणता में क्या संबंध होता है। चलिए देखिए क्या संबंध है। यहां पर मैं आपके सामने, ये हमारे पास में अनंत है और यहां से अनंत से ही हम किसी आवेश को विद्युत क्षेत्र में लेकर आ रहे हैं। ये विद्युत क्षेत्र है, अनंत से किसी आवेश को हम कहां लेकर आ रहे हैं, विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लेकर आ रहे हैं। तो देखिए क्या होगा कि हम इसको अल्प विस्थापन देंगे, थोड़ा सा विस्थापन देंगे, और थोड़ा सा विस्थापन देने में किया गया कार्य हम देख देख लेंगे। वहीं से हम देखिए जैसे हम विद्युत क्षेत्र में इसको थोड़ा सा विस्थापित करें, ये जैसे मान लीजिए मैं थोड़ा सा बड़ा ले लेता हूं, ये हमारे पास में विद्युत क्षेत्र है, इसको हम dr विस्थापन दे रहे हैं। विद्युत क्षेत्र जैसे इस डायरेक्शन में है, E इस डायरेक्शन में, इस विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध हम लेकर आ रहे हैं। तो dr की जो डायरेक्शन है वो इस डायरेक्शन में, विद्युत क्षेत्र उसकी अपोजिट डायरेक्शन है। हम इस आवेश को धीरे धीरे लेकर आएंगे। अभी भी जैसे मैंने विद्युत विभव की डेफिनेशन दी, तो इस आवेश को हम त्वरित गति प्रदान नहीं करेंगे, धीरे धीरे स्लोली स्लोली इसको हम अनंत से लेकर आएंगे। क्लियर। तो देखिए इसको अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लेकर आएंगे। हम यहां पर dr विस्थापन देने में किया गया कार्य ज्ञात करेंगे। तो देखिए छोटा सा विस्थापन देने में किया गया जो कार्य है वो भी छोटा सा कार्य है, वो भी क्या होगा, छोटा सा। ये हमारे द्वारा किया गया कार्य है, एक्सटर्नल वर्क डन है। और कार्य बराबर क्या होता है, बल गुणा में विस्थापन। और बाह्य कार्य है तो बल भी कौन लगाएगा, हम ही लगाएंगे। और विस्थापन कितना दिया जा रहा है, dr विस्थापन दिया जा रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि dw बराबर F vector dot dr vector आपको समझ में आ गया होगा।
अब देखें कि हम इसको ला रहे हैं इस डायरेक्शन में, इस पर विद्युत क्षेत्र लग रहा है अपोजिट डायरेक्शन में। तो देखो हमारे द्वारा लगाया गया बल और विद्युत क्षेत्र के द्वारा लगाया गया बल दोनों यदि हम बहुत धीरे धीरे लेकर आते हैं, धीरे धीरे लेकर आने का मतलब आप त्वरित गति प्रदान नहीं कर रहे, और जब त्वरित गति नहीं हो रही it means उस पर लगने वाला जो कुल बल है वो शून्य है। देखो इस चीज को क्लियर कर लें कि हम आवेश को क्या कर रहे हैं, अनंत से लेकर आ रहे हैं, स्लोली स्लोली लेकर आ रहे हैं, धीरे धीरे लेकर आ रहे हैं। धीरे धीरे लाने के पीछे रीजन क्या है, धीरे धीरे क्यों ला रहे हैं, क्योंकि हम इसको त्वरित गति प्रदान नहीं करना चाह रहे। और जब त्वरित गति नहीं है इसका मतलब है कि उस आवेश पर लगने वाला जो कुल बल है वो शून्य है, और कुल बल शून्य है इसका मतलब यहां पर डायग्राम को क्लियर करें कि ये तो है अनंत, अनंत से हम इधर लेकर आ रहे हैं आवेश को, हम बिंदु ए तक लेकर आना चाह रहे हैं। ये यहां पर हमारे पास में अल्प विस्थापन है dr और इस बिंदु पर आवेश मौजूद है Q0। इस आवेश पर हम इधर धक्का लगा रहे हैं जिसके कारण से बल लग रहा है F एक्सटर्नल, और इस आवेश Q0 पर यहां पर ये विद्युत क्षेत्र में ही तो हम ला रहे हैं, और विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध हम धक्का मार रहे हैं। विद्युत क्षेत्र है लेकिन हम विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध ही इसको धक्का देकर बिंदु ए तक ला रहे हैं, तभी तो हमें काम करना पड़ेगा, काम तो किसी न किसी के खिलाफ करना पड़ेगा, तो विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध हम काम कर रहे हैं। तो यहां से हम इसको अनंत से बिंदु ए तक ला रहे हैं, तो इधर हम इसको धक्का लगा रहे हैं, बल हमें इधर लगाना पड़ रहा है एफ एक्सटर्नल। तो इस आवेश Q0 के ऊपर विद्युत क्षेत्र के द्वारा भी एक बल लगेगा, उसको हम एफ ई से लिख रहे हैं, जो कि वैद्युत बल है, जो कि क्या है, वैद्युत बल। और इस विद्युत बल का मान हो जाएगा Q0 zero into E के बराबर, Q0 zero into E के बराबर हो जाएगा। मैं यहां पर क्लियर कर दूं कि इस आवेश Q0 को हम धीरे धीरे ला रहे हैं, तो इस पर टोटल जो एक्सेलरेशन है वो जीरो, कुल बल जीरो, इसलिए F एक्सटर्नल और F E दोनों बराबर हो जाएंगे, डायरेक्शन एक दूसरे के विपरीत हो जाएगी। देन यहां से हमारे पास में क्या आ गया, F एक्सटर्नल वेक्टर बराबर माइनस में एफ ई वेक्टर माइनस में Q0 E vector, ये आ गया। यह चीज क्लियर हो जानी चाहिए। देन यहां से हम क्या पुट कर देंगे, D W external, D W external बराबर एफ एक्सटर्नल की जगह हम क्या लिख सकते हैं, Q zero E vector, dot में क्या पड़ा है, डी आर वेक्टर। क्लियर। यहां से हम Q0 का भाग लगा दें तो डी डब्ल्यू एक्सटर्नल बट्टे में Q0 बराबर माइनस में E vector dot D R vector, और ये डी डब्ल्यू अपॉन में Q0 ये आ गया हमारे पास में डी वी, ये हमारे पास में क्या आ गया, डीवी आ गया है, विद्युत विभव आ गया है, डीवी आ चुका है। क्या आ चुका है? डीवी। अब हम यहां से इसको अनंत से कहां तक ला रहे हैं? बिंदु ए तक। तो जो विद्युत विभव है इसका हम इंटीग्रेशन कर देंगे, इंटीग्रेशन इधर, इंटीग्रेशन इधर भी, और कहां से ला रहे हैं? अनंत से बिंदु ए तक। इसका इंटीग्रेशन तो क्या हो गया? V हो गया। तो माइनस में अनंत से लेकर ए तक E vector dot D R vector, ये हमारे पास में विद्युत विभव आ चुका है। क्या आ चुका है? विद्युत विभव। क्लियर? V बराबर माइनस में अनंत से लेकर ए तक E vector dot D R vector, E vector dot D R vector. Clear? तो मुझे उम्मीद है ये सब आपको समझ में आ गया होगा। यही है विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत विभव में आपस में संबंध, और ये जो रिलेशन है वो काफी महत्वपूर्ण रिलेशन है विद्यार्थियों। जब हम आवेशों के निकाय के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता फाइंड आउट करेंगे, विद्युत विभव फाइंड आउट करेंगे, तो इसी फॉर्मूले को हम यूज में लेंगे। हमने लास्ट वीडियो में जो फर्स्ट चैप्टर के वीडियोस थे उसमें हमने विभिन्न आवेशों के निकाय के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक आपके लिए निकाला है, फाइंड आउट किया है। और आज हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता विभिन्न आवेशों के निकाय के कारण से हमें पता है, और इस फॉर्मूले का प्रयोग करते हुए हम इस V की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। क्लियर? तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान यहां पर रखेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे, हमारे पास में V आ जाएगा। क्लियर? देखिए यहां से ये वाला जो आप फॉर्मूला देख रहे हैं, इस फॉर्मूले से हम क्या पुट कर देंगे, dV इक्वल टू माइनस में E vector dot D R vector, ये हमारे पास में है E vector dot D R vector. ठीक है, अब जैसे विद्युत क्षेत्र तथा इसको दिया गया जो विस्थापन है, दोनों के बीच का एंगल यदि हम थीटा कंसीडर कर लें तो देखो इसको हम इस तरीके से यदि अदिश के रूप में लिखें तो इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है, E बराबर E बराबर माइनस में dV बाई डी आर। ये रिलेशन भी काफी महत्वपूर्ण रिलेशन है, ये भी बार बार यूज में आएगा। देखो ये भी काम का है, ये भी काम का है। ये क्या बता रहा है, ये विभव प्रवणता है। विभव प्रवणता का जो ऋणात्मक मान होता है वो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को बताता है। ठीक है, यहां पर ये जो नेगेटिव साइन है वो हमारे को ये बताता है कि जैसे जैसे दूरी बढ़ती है विभव का मान, मतलब विद्युत क्षेत्र की दिशा में विभव का मान डिक्रीज होगा।
ठीक है, विद्युत क्षेत्र की दिशा में विद्युत विभव कम होगा। चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के जरिए बताता हूं कि ये हमारे पास में कोई आवेश है Q, ठीक है, और यहां से जैसे जैसे हम दूरी बढ़ाएंगे, जैसे ये हमारे पास में यहां पर है एक मीटर, ये हमारे पास में दो मीटर, ये हमारे पास में हो गया तीन मीटर, ये चार मीटर, इस तरीके से। मैं आपको बता दूं कि बिंदु आवेश के कारण से जो विद्युत विभव होता है वो के क्यू बट्टे में आर होता है। तो यहां पर तो विद्युत विभव कितना हो गया, के क्यू बट्टे में एक, यहां पर हो गया के क्यू बट्टे में दो, यहां हो गया के क्यू बट्टे में तीन, ये हो गया के क्यू बट्टे में चार। तो जैसे जैसे देखो इस विद्युत आवेश की वजह से जो विद्युत क्षेत्र क्रिएट होगा वो इस डायरेक्शन में क्रिएट होगा। विद्युत क्षेत्र की दिशा ये है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में यदि हम आगे बढ़ते हैं तो विद्युत विभव का मान डिक्रीज होता जा रहा है। यहां पर एक का भाग लग रहा है, यहां दो का लग रहा है, यहां तीन का, यहां पर चार का, राशि भाग लगने वाली राशि इंक्रीज हो रही है तो इसका मान डिक्रीज होता चला जाएगा। ठीक है, तो विद्युत क्षेत्र की दिशा में, इसको भी दिमाग में फिट बैठा लीजिए, विद्युत क्षेत्र की दिशा में विद्युत विभव डिक्रीज होता जाता है। यहां पर ये जो नेगेटिव साइन है वो यही बता रहा है। इस फॉर्मूले को हम और क्या लिख सकते हैं कि विभव प्रवणता का ऋणात्मक मान, विभव प्रवणता का ऋणात्मक मान, ऋणात्मक मान विद्युत क्षेत्र को बताता है, विद्युत क्षेत्र को बताता है। देखो इसका भी मतलब क्लियर कर लें। देखो यहां से नेगेटिव साइन क्यों आया वो एकदम क्लियर हो गया होगा। और देखो मान लीजिए कि यहां पर ये नेगेटिव आवेश होता तो, नेगेटिव आवेश होता तो विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन ये होती, और विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन में यदि हम बढ़ते, इधर आगे बढ़ते तो विभव का मान घटता। देखो यहां पर ये माइनस में हो जाता क्योंकि आवेश माइनस में, ये माइनस में, ये माइनस में। अब बड़ा कौन सा, अब की बार बड़ा ये, देखो ऋणात्मक ये वाला जो मान है ना, पहले तो हमारे पास में क्या था, ये यदि माइनस का साइन नहीं है तो ये सबसे छोटा, माइनस का साइन लगा दिया हमने सबके तो ये सबसे बड़ा हो गया। ये क्या हो गया, सबसे बड़ा, फिर ये उससे छोटा, उससे छोटा, सबसे छोटा। तो विद्युत क्षेत्र ऋणात्मक आवेश, यहां पर यदि ऋणात्मक आवेश है तो विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन ये होगी, और विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन में यदि हम आगे बढ़ते हैं तो विभव घटता जाएगा। यहां पर सबसे बड़ा मान ये होगा, ELECTRIC POTENTIAL है वो डिक्रीज होता जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में। ठीक है, मैं यहां पर बता रहा था इसके ढाल के बारे में, इसको भी क्लियर करें। यदि हम V और R के बीच में ग्राफ खींचे। एक तरफ हम ले रहे हैं ELECTRIC POTENTIAL, दूसरी तरफ ले रहे हैं हम दूरी। तो जो ग्राफ है, जैसे मान लीजिए कि किसी ये हमारे पास में कोई ग्राफ आ गया, अब ये आया किसका उसको छोड़ो एक बार, लेकिन ये ग्राफ आया तो ये ग्राफ आया तो यहां पर इसके किसी बिंदु के ऊपर खींची गई जो स्पर्श रेखा है वो उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की डायरेक्ट विद्युत क्षेत्र के मान को बताएगी। और देखो इसका जो ढाल है, देखो मैं आपको बताऊं कि इसका जो ढाल यदि इस तरीके से होता है तो ये होता धनात्मक। क्या होता है, जब ये थीटा है, ये यदि 90 डिग्री से कम है, कितने से कम है, 90 से, तो वो ढाल धनात्मक होता है। और 90 डिग्री होता है तो वो ढाल हमारे पास में कितना आ जाएगा, 90 डिग्री, तो वो ढाल उसका अनंत हो जाएगा। ढाल कितना हो जाएगा, अनंत। और जब यहां पर इस डायरेक्शन में 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में थीटा होता है तो वो ढाल ऋणात्मक हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है। तो यहां पर हमेशा ऐसा ही ढाल मिलेगा। V और I R के बीच में जब भी हम ग्राफ खींचेंगे तो हमें ऐसा ही ग्राफ मिलने वाला है। यदि हम इसमें छोटा सा यहां से यहां तक हम एक अल्पांश, ये वाला मान V है, ये वाला मान R है, ये वाला मान थीटा है, तो यहां से टेन थीटा, ये आप थीटा, ये यदि थीटा लेकर चलते हैं तो टेन थीटा बराबर माइनस में v बट्टे में r आ जाएगा। ये कोण थीटा, ये कोण थीटा है, तो ये 180 माइनस थीटा हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो जाना चाहिए, स्पष्ट हो जाना चाहिए। तो हमारे पास में दो तीन रिलेशन आ चुके हैं, इन्हीं रिलेशन का आपको प्रयोग करना है। चलिए मैं इन सबको एक बार यहां से हटाता हूं, वापस इसी फॉर्मूले की ओर लौटता हूं। देखो इस फॉर्मूले पर आधारित कुछ क्वेश्चंस हमें कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और पूछे जाएंगे भी। क्या है कि जो विद्युत क्षेत्र है वो हम अलग अलग दिशाओं में देखें। यदि अक्ष अक्षिस दिशा की बात करें, अक्ष अक्षिस दिशा में, तो अक्ष अक्षिस दिशा में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसको हम ई अक्ष से पुट करेंगे। किससे लिखा जाएगा, ई अक्ष से। और ये इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग इसको हम लिख सकते हैं माइनस में del V upon del अक्ष। ये क्या आ गया, देखो इसका मतलब है ये अक्ष दिशा में हम पोटेंशियल को डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, इसको हम आंशिक अवकलन कहते हैं, पार्शियल डिफरेंशिएशन इसको कहा जाता है। ये कब होता है, इसको इस तरीके से कैसे लिखा जाता है कि ये जो v है, पोटेंशियल है, वो एक से अधिक चरों पर जब डिपेंड करता है तो उसका आंशिक अवकलन होता है, पार्शियल डिफरेंशिएशन होता है। तो ये जो v आप यहां पर देख रहे हैं, ये एक से अधिक चरों पर डिपेंड करता है। यहाँ पर मैंने ये रिप्रेजेंट किया कि ये जो v है इसका मान x पर, y पर, z पर डिपेंड करता है। इसका मतलब जो जिस तरीके से हम अवकलन करते हैं वैसा ही अवकलन है। अब की बार अवकलन सिर्फ x के रेस्पेक्ट हो रहा है और x के रेस्पेक्ट जब आप अवकलन करते हैं तो y और z के जो कंपोनेंट होते हैं, पद होते हैं, वो कांस्टेंट की भांति बिहेव करेंगे। तो यहां पर ये जो v है ना, ये v हो सकता है जैसे ऐसे हो, ये मैंने आपको दिखाया है टू जेड ऐसे हो सकता है। तो ये जो v का मान है वो x पर, y पर, z पर, तीनों पर डिपेंड कर रहा है। तो जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो y और z को कांस्टेंट लेकर चलेंगे, केवल x के रेस्पेक्ट इसको डिफ्रेंशिएट करने वाले हैं। इसी तरीके से y दिशा में विद्युत क्षेत्र की जो वैल्यू होगी वो माइनस में डेल v upon में डेल y, z दिशा में ई जेड बराबर माइनस में डेल v upon में डेल z। ये अलग अलग दिशाओं में विद्युत क्षेत्र के घटक हैं, उनको हम आंशिक अवकलन के रूप में इस तरीके से लिख सकते हैं। इसको क्लियर कर लें। ये जो, जो डेल बाई डेल एक्स है ये अवकलन ही है। ये केवल तब लिखा जाता है जब यहां वाली राशि एक से अधिक चरों पर डिपेंड होती है। तो यहां जो v है वो अक्ष के साथ में y पर, z पर, इन पर भी डिपेंड है। तो इन पर डिपेंड है तो इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। लेकिन जब आप अक्ष के रेस्पेक्ट डिफरेंशिएशन करेंगे देन जो y और z है उसको आप कांस्टेंट लेकर चलेंगे तो y और z का जो डिफरेंशिएशन है वो जीरो हो जाएगा। क्लियर? इसी तरीके से ई वाई बराबर माइनस में del v upon del y, यहां पर v का y के रेस्पेक्ट डिफरेंशिएशन हो रहा है और y के रेस्पेक्ट जब डिफरेंशिएशन करेंगे तो x और z की जो पद हैं उनको हम कांस्टेंट लेकर चलेंगे। क्लियर? इसी प्रकार से z दिशा में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसको माइनस में del v upon del z से पुट कर सकते हैं और इस स्थिति के अंदर जो v के अक्ष और y के पद हैं वो कांस्टेंट रहेंगे, z के रेस्पेक्ट डिफरेंशिएशन कर देंगे। तो मुझे उम्मीद है ये वाला जो आ, मैंने लिखा है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वापस लौटते हैं यहां पर, देखिए क्या है कि जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो एक सदिश राशि है। इसको हम E x I k plus E Y J K plus E Z K K इस तरीके से हम पुट कर सकते हैं। देन यहां से ई एक्स, ई वाई और ई जेड तीनों की वैल्यू यहां पर हम पुट कर देंगे। देन हमें क्या मिल जाएगा, डेल वी अपॉन में डेल एक्स, ये आई के है इसको मैं यहां लिख देता हूं, एक नेगेटिव साइन भी है उसको मैं यहां रख देता हूं, फिर माइनस में जे के डेल वी अपॉन में डेल वाई माइनस में k cap del V upon del Z. यहां से हम इसको क्या लिख सकते हैं, E vector equal to minus I cap del by del x plus J cap del by del y plus K cap del by del Z, और वी यहां पर बाहर आ जाएगा। देखिए कई बार इस फॉर्मूले पर आधारित, इस फॉर्मूले पर आधारित क्वेश्चंस भी आते हैं। यहाँ पर आज के इस वीडियो में हम उन क्वेश्चंस को भी यहाँ पर देखेंगे, सोल्व करेंगे। देखो ये जो आप ब्रैकेट में राशि देख रहे हैं इसको हम ग्रेड से पुट करेंगे। देखो ये क्या नई चीज आ गई है, ये नई क्या बला आई है, इसको भी समझें। इसको हम पुट करेंगे E vector equal to minus में ग्रेड we, और ये होता है माइनस में, इस तरीके से लिखा जाता है। इसको हम कहते हैं, हिंदी में इसको कहा जाता है, ये एक प्रकार का संकारक है। ये किसका एग्जाम्पल है? ये एक संकारक है, ऑपरेटर है, ये एक ऑपरेटर है। और ये किसके इक्वल लिखा हमने, I cap del by del x plus J cap del by del y plus K cap del by del Z. तो हालांकि ये थोड़ा सा लेवल बढ़ गया है, इलेवन ट्वेल्थ तक के में ये ग्रेड वाला जो सिस्टम है बहुत कम आता है, बट फिर भी आप ध्यान रखेंगे ये एक संकारक है। ये ग्रेड का मतलब ढाल है, वी का जो ढाल होता है, मतलब हमने विभव प्रवणता को अंग्रेजी में ग्रेडियंट कहते हैं, तो उसके ग्रेडियंट का शॉर्ट में हमने यहाँ पर ग्रेड लिख दिया। तो वी का जो ग्रेडियंट है उसका ऋणात्मक मान इलेक्ट्रिक फील्ड के इक्वल होता है। इस ग्रेड को हम इस सिंबल से लिख देते हैं। ये जो सिंबल है वो ये है। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। इनसे रिलेटेड जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हमें ये बेटर तरीके से समझ में आ जाएंगे। देखो यहां से हमें कुछ क्वेश्चंस, देखो कई क्वेश्चंस क्या निकलते हैं इसी फॉर्मूले पर देखना आप, क्या निकलता है कि v constant, यदि v क्या हो, कांस्टेंट हो, तो वहां पर v कैसा रहेगा। या जैसे मान लीजिए कि E का मान जीरो हो, E का मान कितना हो तो V क्या रहेगा, तो E का मान जब जीरो हो, E का मान जब जीरो हो तो dV by dr ये क्या हो जाएगा, जीरो के इक्वल। ये जीरो के इक्वल क्या हो, कब होगा, जब ये कांस्टेंट हो। क्लियर? तो यहां से दोनों चीजें क्लियर हो जानी चाहिए। इलेक्ट्रिक फील्ड यदि जीरो, it means वहां पर विद्युत विभव है वो कांस्टेंट रहेगा, नियत रहेगा। ठीक है, चलिए हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। मुझे उम्मीद है यहां तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब मैं यहां पर थोड़ी सी बात कर लेता हूं विभवांतर, विभव में अंतर। विभवांतर का मतलब क्या है? ये आपके पास में इलेक्ट्रिक फील्ड है। इलेक्ट्रिक फील्ड को मैंने यहां पर जैसे समांतर रेखाओं के द्वारा भी दर्शा सकते हैं, ऐसे भी दिखा सकते हैं। ये मैंने इस तरीके से दिखा दिया एक क्षेत्र विशेष को। ये हमारे पास में यहां पर है विद्युत क्षेत्र, ठीक है। और इस विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेकर जाएंगे। ये हमारे पास में है बिंदु ए, ये हमारे पास में है बिंदु बी। अब यदि हम किसी आवेश को बिंदु ए से, सॉरी बी से ए तक लेकर जा रहे हैं, तो देखो यहां से क्या आ जाएगा हमारे पास में, विभवांतर क्या होता है? प्रति एकांक धनावेश को एक बिंदु से विद्युत क्षेत्र में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य। तो यहां से अंतिम बिंदु का विभव VA, प्रारंभिक बिंदु का विभव VB, और ये हो जाएगा W, B से हम A तक लेकर गए इसको बट्टे में Q0। इसको समझ लें कि दो, ये बिंदु ए का विभव, ये बिंदु बी का विभव, और इन बिंदुओं के विभवों का जो अंतर होता है उसी को हम विभवांतर कहते हैं। और इसे बिंदु बी से ए तक लाने में, आवेश Q0 को ए, बी से ए तक लाने में जो भी काम करना पड़ता है उस काम को ही हम विभवांतर कहते हैं। जब बिंदु बी अनंत पर होता है तो ये जो VA है वो बिंदु ए का विभव हो जाता है। बिंदु ए का क्या हो जाएगा? विभव हो जाएगा। सेम तरीका है जो हमने विद्युत विभव की डेफिनेशन दी वो इसी टाइप से ही दी। देखो मैं क्लियर करता हूं इसको। विभवांतर क्या है? दो बिंदुओं के मध्य का विभवों का अंतर। यहां पर VA माइनस VB। यदि आप आवेश को A से B पर लेकर जाते तो VB माइनस VA होता, B से A पर लेकर आए तो VA माइनस VB हुआ। क्लियर? और ये किसके इक्वल होता है? ये मैंने क्लियर कर दिया कि W A B upon Q naught के इक्वल होता है। ठीक है, क्लियर हो जाना चाहिए, स्पष्ट हो जाना चाहिए। ठीक है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, B से A तक E vector dot D R vector. ठीक है, अब देखिए विभव कब होगा? जब बिंदु B कहां पर हो? B अनंत पर हो। B कहां मौजूद हो? अनंत पर। तब VA ही क्या होगा? विभव हो जाएगा। तो देखो यहां से V वीबी तो अनंत पर, तो वीबी कितना होता है, अनंत पर विद्युत विभव कितना होगा, जीरो होगा, ये हम लेकर चलते हैं, ठीक है। तो यहां से डब्ल्यू ए अनंत अपॉन में क्यू नॉट विद्युत विभव की डेफिनेशन में हमने यही फॉर्मूला पुट किया था, यही आपको बताया था। तो यहां तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, विभिन्न प्रकार के आवेशित निकाय लेंगे और उन आवेशित निकायों के कारण से विद्युत विभव की वैल्यू, विद्युत विभव का सूत्र यहां पर हम देखेंगे, समझेंगे। चलिए सबसे पहले हम लेकर चलेंगे बिंदु आवेश के कारण से विद्युत विभव। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा पार्ट है वह है बिंदु आवेश। बिंदु आवेश के कारण से हम विद्युत विभव फाइंड आउट करना चाह रहे हैं। ये हमारे पास में कोई बिंदु आवेश है और इससे स्मॉल are दूरी पर पॉइंट P है, जहां हमें विद्युत विभव ज्ञात करना है, विद्युत विभव की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखिए हमने बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता K Q upon R square पहले ही निकाल ली है, K Q by R square. तो देखिए यहां से V बराबर हमारे पास में डेफिनेशन क्या है विद्युत विभव की, कि प्रति एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विद्युत विभव कहलाता है। आप उस फॉर्मूले का प्रयोग करते हुए निकाल सकते हैं। मैंने आपको एक डायरेक्ट फॉर्मूला बताया, माइनस में अनंत से लेकर आर दूरी तक E vector dot D R vector, यहां से ये हमारे पास में आ जाएगा माइनस में अनंत से लेकर आर तक, ई का जो मान है वो है K Q by R square D R और के क्यू बाहर आ जाएगा, आर स्क्वायर बट्टे से जब ऊपर जाएगा तो हमारे पास में आर की घात माइनस दो रह जाएगी, तो क्या आ जाएगा हमारे पास में माइनस में के क्यू आर की घात माइनस दो प्लस एक बट्टे में माइनस दो प्लस एक अनंत से लेकर आर तक। तो ये हमें देखिए क्या मिल चुका है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस एक आएगा बट्टे में तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, आर की घात हमारे पास में रह जाएगी माइनस एक बट्टे में जाएगी तो प्लस एक, तो एक बट्टा आर अनंत से लेकर आर तक। तो ये हमें क्या मिल चुका है, v बराबर के क्यू बट्टे में आर हमें मिल जाएगा। तो बिंदु आवेश के कारण से जो विद्युत विभव होता है वो के क्यू बाई are होता है। क्लियर? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता K Q by R square होती है। विद्युत विभव कितना है, के क्यू बाई are. ठीक है, तो देखिए यदि यहां पर हम ग्राफ खींचें, V और R के बीच में ग्राफ खींचें, तो यहां से स्पष्ट है कि जो V और R है वो दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती है। दोनों क्या हैं? एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं। तो इस तरीके का ग्राफ हमें प्राप्त होगा। V और R दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं। जैसे जैसे R increase होगा V decrease होता चला जाएगा। क्लियर? स्पष्ट हो जाना चाहिए। अब हम इसका सेकंड पार्ट लेते हैं। अब मैं यहां पर लेकर चलूंगा आवेशों के निकाय के कारण से विद्युत विभव। हम एक बहुआवेशों का निकाय लेंगे और बहुआवेशों के निकाय की वजह से विद्युत विभव क्या होगा। चलिए देखिए, बहु आवेशों के कारण, बहु आवेशों के कारण विद्युत विभव, विद्युत विभव ये जैसे हमारे पास में एक निकाय है जिसमें ये Q1 आवेश है, ये Q2 है, ये Q3 है, ये Qn है और ये कोई पॉइंट P है जिस पर हमारे को total electric potential find out करना है। इन आवेशों की पॉइंट P से जो डिस्टेंस है वो R1, R2, R3 dot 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 Rn है। तो बिंदु P पर जो कुल विद्युत विभव होगा वो अलग-अलग आवेशों के कारण से उत्पन्न विभवों के बीजगणितीय योग के बराबर होगा, क्योंकि विद्युत विभव एक अदिश राशि होती है और अदिश राशियों का बीजगणितीय योग होगा। क्योंकि मैंने क्लियर कर दिया है कि जो विद्युत विभव है वो धनात्मक और ऋणात्मक दोनों हो सकता है। तो आप यहां पर इनका बीजगणितीय योग करेंगे। बीजगणितीय योग का अर्थ है धन विभव को धन चिन्ह के साथ में, ऋण विभव को ऋण चिन्ह के साथ में आपको पुट करना है। तो देखिए यहां से इस आवेश की वजह से इस पॉइंट के ऊपर जो विद्युत विभव होगा वो क्या होगा, के क्यू वन बट्टे में R one plus V two की वैल्यू क्या होगी, के क्यू टू बट्टे में are to, फिर प्लस में वी थ्री कितना हो जाएगा, के क्यू थ्री बट्टे में R three plus dot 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 K Q N बट्टे में आर एन हो जाएगा। क्लियर? इसे हम समेशन के रूप में भी लिख सकते हैं। तो one upon four pi epsilon naught summation Q I upon में आर आई, आई बराबर एक से लेकर एन तक। स्पष्ट हो जाना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं। देखिए हमने बिंदु आवेश के कारण से विद्युत विभव देख लिया है। इसके पश्चात हम बात करेंगे यहां पर तीसरा, तीसरा जो हमारा पार्ट है वो है आवेशित खोखले गोले के कारण, आवेशित खोखले गोले के कारण, गोले के कारण। देखो यहां पर आवेशित खोखले गोले के स्थान पर, गोले के स्थान पर गोलीय कोश आ सकता है। गोलीय खोखले गोले के स्थान पर और क्या मिल सकता है? गोलीय कोश। यहां पर आपको चालक गोला भी मिल सकता है। तो तीनों के लिए सेम ही है, क्योंकि आवेश तीनों ही स्थितियों में पृष्ठ पर ही मौजूद रहेगा। आवेशित खोखला गोला ले लीजिए, आवेशित गोलीय कोश ले लीजिए, आवेशित गोलीय खोल ले लीजिए, आवेशित चालक गोला ले लीजिए। ये जो चालक गोला है वो खोखला भी हो सकता है या आवेशित ठोस गोला भी हो सकता है, क्योंकि चालक को दिया गया आवेश, संपूर्ण आवेश उसके पृष्ठ पर ही विद्यमान रहेगा। तो चालक गोला खोखला और ठोस दोनों हो सकता है। तब जो विद्युत विभव का व्यंजक है वो सेम ही रहने वाला है इन सभी स्थितियों में। ठीक है, क्या रहने वाला है? देखो हमारे पास में तीन स्थितियां हैं। पहली इसमें जो स्थिति है वो है गोले के बाहर, गोले के बाहर, गोले के बाहर small R greater than capital R. जो कैपिटल आर है, कैपिटल आर है वो इस गोले की रेडियस है और स्मॉल are है वो इस गोले के केंद्र से इसके बाहर स्थित किसी बिंदु P की डिस्टेंस है। क्लियर कर लीजिए इसको। गोले के बाहर कोई पॉइंट P है और उस पॉइंट P पर विद्युत विभव हमें ज्ञात करना है। बिंदु P पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो K Q by R square थी और विद्युत विभव भी ये बिंदु आवेश के कारण से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की भांति था और उसी भांति ही विद्युत विभव होगा के क्यू बाई are. तो ये बिंदु आवेश के कारण से जितना विभव उत्पन्न होता है उतना ही विभव किसी गोले के कारण से उसके बाहर स्थित किसी बिंदु पर होगा। क्लियर? बी पार्ट में है गोले के पृष्ठ पर, गोले के पृष्ठ पर, गोले के पृष्ठ पर स्मॉल are और कैपिटल आर दोनों क्या हो जाएंगे? बराबर। स्मॉल are और कैपिटल आर दोनों क्या हो जाएंगे? बराबर हो जाएंगे। और उस स्थिति में ये हमारे पास में एक गोला है जिसकी रेडियस कैपिटल आर है और गोले के पृष्ठ पर ये स्मॉल are, ये कैपिटल आर, ये ओ, ये पी, ठीक है। तो यहां से बिंदु P पर जो विद्युत विभव है V बराबर के क्यू बट्टे में कैपिटल आर हो जाएगा। स्मॉल are के स्थान पर हम कैपिटल आर पुट कर देंगे। क्लियर। अब हम इसकी जो तीसरी जो स्थिति है उसकी यहां पर हम चर्चा कर लेते हैं। तीसरी वाली जो स्थिति है, ये हमारे पास में आवेशित गोला है और जो पॉइंट P है वो यहां पर मौजूद है अंदर, जबकि इसकी रेडियस कैपिटल आर और O से बिंदु P की जो डिस्टेंस है वो स्मॉल r के इक्वल है। तो अंदर तो जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो जीरो होती है। अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है? जीरो होती है, शून्य होती है। तो देखो एक रिलेशन हमने पढ़ा था माइनस में dV by D R, E zero तो वी क्या रहेगा? कांस्टेंट रहता है। वी क्या रहता है? कांस्टेंट। और वी का जो कांस्टेंट वाला मान होता है वो जितना इसके पृष्ठ पर होता है उतना ही क्या रहेगा अंदर। ये अंदर विद्युत विभव है, ये पृष्ठ पर विद्युत विभव है और ये बाहर, ये कहां है? बाहर। क्लियर। तो मुझे उम्मीद है ये जो टॉपिक मैंने अभी क्लियर करवाया है वो आपको समझ में आ गया। ग्राफ मैं आपके सामने रख देता हूं। ग्राफ कैसा आएगा? ये जैसे हमारे पास में यहां पर ये गोला है, वैसे तो ये यहां पर, चलिए दोबारा, ये गोला है, ये ऐसे में यहां पर ये इसका केंद्र है। केंद्र से जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो यहां से जो विद्युत विभव है वो कांस्टेंट बना रहता है। केंद्र से इसके पृष्ठ तक विद्युत विभव क्या बना रहेगा? कांस्टेंट बना रहेगा। और जैसे ही हम इसके पृष्ठ से बाहर निकलेंगे तो ये व्युत्क्रमानुपातिक रूप से डिक्रीज होता चला जाएगा। तो ये हमारे पास में है जीरो से लेकर कैपिटल आर दूरी तक, मतलब इसके केंद्र से इसके पृष्ठ तक इसकी वैल्यू रहती है कांस्टेंट। जितना इसके पृष्ठ पर होता है उतना ही इसके अंदर होता है, क्योंकि अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जीरो तो अंदर जो विद्युत विभव है वो नियत रहेगा और वो इसके पृष्ठ के बराबर रहेगा, बाहर ये डिक्रीज होता चला जाएगा। ठीक है, इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग डिक्रीज हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है ये ग्राफ भी आपको अच्छे समझ में आ गया। अब मैं आगे बढ़ता हूं। यहां आवेशित खोखले गोले के स्थान पर हम ले लेते हैं आवेशित ठोस गोला। अब की बार हमने क्या ले लिया? ठोस गोला। अब देखो इस चीज को क्लियर करें।
ठोस गोले के अंदर भी आवेश मौजूद होंगे और उसकी वजह से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है बाहर तो उतनी रहती है, तो विद्युत विभव भी बाहर तो उतना ही रहता है के क्यू बाई आर स्क्वायर के इक्वल। और पृष्ठ के ऊपर भी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के क्यू बाई आर स्क्वायर, तो विद्युत विभव भी के क्यू बाई आर ही रहेगा। ठीक है, अब मैं यहां पर बात करता हूं, यहां पर आवेश मौजूद हैं, यहां पर आवेश उपस्थित है, अंदर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो हमारे पास में रहती है K Q X by R cube, K Q X by R cube. X की जगह आप स्मॉल are लेकर चल रहे हैं, K Q R by R cube होती है। तो देखिए विद्युत विभव कितना हो जाएगा, जो विद्युत विभव की वैल्यू है वो क्या हो जाएगी अंदर चलने पर, अंदर चलने पर जो विद्युत विभव है वो विद्यार्थियों बदल जाएगा। और देखिए किस हिसाब से चेंज होगा। अंदर जो विद्युत विभव उसका मैं डायरेक्ट आपके सामने फॉर्मूला पुट कर देता हूं, K Q K Q by two R cube three R square minus R square. तो देखिए इसे हम और ऐसे भी लिख सकते हैं, V बराबर ये अंदर है के क्यू बट्टे में यहां से मैं ले लूं आर, के क्यू बट्टे में आर यहां पर मैंने बाहर रख लिया। तो देखो दो आर स्क्वायर हम अंदर ले जाएंगे तो दो से तीन बट्टा दो आ गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, फिर माइनस में आर स्क्वायर बट्टे में दो आर स्क्वायर ये आ गया। ये हमारे पास में है विद्युत विभव, विद्युत विभव के क्यू बाई आर इंटू में तीन बट्टा दो माइनस में आर स्क्वायर बट्टे में दो आर स्क्वायर। क्लियर। अब देखिए मैं यदि बात करूं तो देखो अंदर जो विद्युत विभव है वो ज्यादा होगा, अंदर जो विभव तीन बट्टा दो, केंद्र की बात करूं, केंद्र पर विभव कितना हो जाएगा गोले के केंद्र पर, तो केंद्र पर जो स्मॉल are है उसका मान जीरो हो जाएगा, तो ये तीन बट्टा दो के क्यू बट्टे में कैपिटल आर आ जाएगा। तो तीन बट्टा दो और के क्यू बट्टे में कैपिटल आर क्या है, पृष्ठ पर जो विभव है वो है। तो केंद्र पर जो विभव होता है वो पृष्ठ पर जितना विभव उसका डेढ़ गुना हो जाएगा। तो इसका जो मान है वो ऐसे रहेगा, ऐसे केंद्र पर जो विभव होता है चलिए मैं ग्राफ दोबारा निर्मित कर लेता हूं। केंद्र पर जो विद्युत विभव होगा वो इसके पृष्ठ पर जितना भी विभव है उसका डेढ़ गुना होगा। ऐसा ग्राफ आएगा विद्यार्थियों, ऐसा ऐसा स्मॉल are और कैपिटल आर यहां पर क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। और ये यहां पर जो पृष्ठ के ऊपर या केंद्र पर है, ये ये कहां पर है, केंद्र पर। ये कहां है, पृष्ठ के ऊपर। वी कहां है, पृष्ठ के ऊपर है। क्लियर? तो एक ठोस कुचालक आवेशित गोले के केंद्र पर जो विभव है वो उसके पृष्ठ पर विभव का तीन बट्टा दो गुणा होता है, एक पॉइंट पांच गुणा होता है। और अंदर जो विद्युत विभव उसका फॉर्मूला मैंने आपके सामने रख दिया है, K Q upon two R cube into में three R square minus R square. ये जो स्मॉल are है ये कैपिटल आर है। तो यहां तक जो ग्राफ है, विभव है, वो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं। अब मैं यहां पर बात करूंगा अनंत रेखीय आवेश के कारण से, अनंत रेखीय आवेश की वजह से विद्युत विभव। चलिए अब यहां पर हम रेखीय आवेश के कारण से विद्युत विभव का व्यंजक फाइंड आउट कर लेते हैं। रेखीय आवेश की वजह से हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जानते हैं और उसी सूत्र का प्रयोग करते हुए हम विद्युत विभव का मान ज्ञात कर लेंगे। चलिए देखिए है क्या, ये हमारे पास में अनंत रेखीय आवेश है। ये जो आप रेखा देख रहे हैं इसके ऊपर आवेश एक समान रूप से वितरित है। इसका रेखीय आवेश घनत्व लैम्बडा है और इसकी जो लंबाई है वो अनंत है। ये अनंत रेखीय आवेश है। इस के किसी बिंदु से, जैसे ये कोई पॉइंट ओ है और इस पॉइंट ओ से स्मॉल are दूरी पर एक पॉइंट P है जहां पर हमें विद्युत विभव ज्ञात करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, बिंदु P पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो हमारे पास में है one upon four pi epsilon naught two lambda upon small R. ये हमारे पास में इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है। तो देखिए फॉर्मूला क्या है, V बराबर माइनस में E vector dot D R vector. तो यहां पर हम इस ई की वैल्यू पुट कर देंगे तो one upon four pi epsilon naught two lambda बट्टे में आर डी आर। राशियां जो बाहर आ सकती है उसको बाहर ले लेंगे, इंटीग्रेशन से बाहर लेंगे तो माइनस में one upon four pi epsilon naught two lambda भी बाहर आ गया और एक बट्टा आर का जो इंटीग्रेशन है वो हो जाएगा लॉग आर, लॉग आर, और यहां पर प्लस में सी समाकलन नियतांक आ जाएगा। इसे हम क्या लिख सकते हैं, v बराबर, v बराबर माइनस में लैम्बडा अपॉन में two pi epsilon naught log R plus में सी, ये हमें प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार से हम देखेंगे एक समावेशित चादर के कारण से, समावेशित पतली चादर के कारण से विद्युत विभव, समावेशित पतली चादर के कारण, चादर के कारण विद्युत विभव। हमारे पास में एक पतली चादर है जिस पर एक समान रूप से आवेश वितरित है, जिस पर आवेश एक समान रूप से वितरित है और इसके जो लंबाई क्षेत्रफल है वो बहुत ज़्यादा है, अनंत विस्तार वाली है। इसके किसी बिंदु O से स्मॉल are दूरी पर मौजूद पॉइंट P पर हमें विद्युत विभव ज्ञात करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, पॉइंट P पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो sigma upon two epsilon naught होती है, sigma upon two epsilon naught. Then यहां पर क्या आ जाएगा हमारे पास में, सिमिलर फॉर्मूले का प्रयोग करना है। यहां से V बराबर माइनस में E vector dot D R vector, तो यहां से E की वैल्यू पुट कर देंगे sigma upon two epsilon naught D R, तो ये आ गया हमारे पास में माइनस में सिग्मा अपॉन में two epsilon naught into R plus में सी, ये आ गया। ये विद्युत विभव हमें प्राप्त हो चुका है। क्लियर। अब यहां पर आप ध्यान दें, जैसे मान लीजिए कि ये समावेशित पतली चादर है, यदि ये यहां पर चालक परत होती, समावेशित चालक परत, चालक परत होती तो देखिए यहां इस परत के दोनों पृष्ठों के ऊपर आवेश होते। देखो इसको क्लियर कर लें, इसके दो पृष्ठ होंगे क्योंकि आवेश अंदर होता नहीं है, चालक परत के अंदर आवेश इसके पृष्ठ के ऊपर ही मौजूद होता है और उसकी वजह से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट ही होती है। तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट यहां पर पुट कर देंगे, उस स्थिति के अंदर फॉर्मूला ये वाला हो जाएगा, माइनस में sigma upon epsilon naught into R plus C हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो मैंने विभिन्न आवेशों के निकाय के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यहाँ लास्ट वीडियोज में जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें बताई थी, उसके आधार पर मैंने अब यहां पर क्या बता दिया है, विभिन्न आवेश वितरण के कारण से विद्युत विभव आपको अभी तक जो मैंने बताया वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम विद्युत द्विध्रुव की वजह से, हम विद्युत द्विध्रुव जानते हैं और विद्युत द्विध्रुव के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देख चुके हैं और उसकी वजह से जो विद्युत क्षेत्र विद्युत विभव है वो क्या होगा, कितना होगा, वो हम देख लेते हैं। चलिए यहां से इन सबको मैं एक बार हटा देता हूं। विद्युत द्विध्रुव के कारण अगला जो हमारा बिंदु है वह विद्युत द्विध्रुव है। तो विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत विभव, विद्युत विभव, विद्युत द्विध्रुव के कारण से ELECTRIC POTENTIAL। तो देखिए यहां पर मैं एक विद्युत द्विध्रुव का निर्माण कर रहा हूं। ये माइनस में Q आवेश है, ये प्लस में Q आवेश है, ये इसका केंद्र O है और केंद्र O से थीटा कोण पर और स्मॉल r दूरी पर एक पॉइंट P स्थित है जिस पर हमें विद्युत विभव ज्ञात करना है। पॉइंट P पर हमें ELECTRIC POTENTIAL find out करना है। वैसे तो विद्यार्थियों इसका एक लंबा चौड़ा डेरिवेशन है वो हमने करवा रखा है, कक्षा 12 के कोर्स में जाकर आप देख सकते हैं, वहां से आप समझ सकते हैं। मैं यहां पर बिंदु P पर डायरेक्ट जो विद्युत विभव है उसका व्यंजक आपको बताने जा रहा हूं और क्या होता है वो देखिए। पॉइंट P पर, P पर जो विद्युत विभव होता है वो होता है one upon four pi epsilon naught P cos theta upon R square minus A square cos square theta. इसमें प्रयुक्त जो राशियां हैं उसको एक बार समझ लीजिए। ये स्मॉल are है वो यहां से लेकर अभिष्ट बिंदु P की डिस्टेंस है, A है वो दोनों आवेशों के इनके केंद्र से जो डिस्टेंस है, प्लस क्यू से ओ की दूरी ए, माइनस क्यू से ओ की दूरी ये भी ए, ठीक है। और ये जो थीटा आप देख रहे हैं ये माइनस क्यू से प्लस क्यू की ओर पी की डायरेक्शन होती है, ठीक है। इस पी की डायरेक्शन से अभिष्ट बिंदु के बीच का कोण है जो कि थीटा है, जो कि क्या है, थीटा है। ये सारी चीजें क्लियर हो जानी चाहिए, समझ में आ जानी चाहिए, क्लियर। अब देखिए यदि आर है वो बड़ा है, ए छोटा है, तो आर स्क्वायर और बड़ा हो जाएगा, ए स्क्वायर काफी छोटा हो जाएगा। तो उस स्थिति में आर स्क्वायर की तुलना में A square cos square theta को हम नगण्य मानकर छोड़ देंगे, तो A square cos square theta यहां पर हम यहां से हटा देंगे। देन यहां पर हमारे पास में विद्युत विभव का फॉर्मूला क्या रह जाएगा, one upon four pi epsilon naught P cos theta upon R square रह जाएगा। और यही फॉर्मूला बार बार यूज में आता है, तो इसे आप ध्यान में रखें, दिमाग में रखें, क्लियर। देखो मैं आपको एक चीज क्लियर करता हूं, यहां पर ये जो v आप देख रहे हैं ये एक अदिश राशि है, p एक सदिश राशि है। V कैसी राशि, अदिश राशि, P कैसी राशि, सदिश राशि। तो इसको हम किस तरीके से लिखेंगे, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, v बराबर one upon four pi epsilon naught P vector dot R vector बट्टे में आर क्यूब, ऐसा लिखा जा सकता है। यहां मैंने क्या कर दिया है, देखो P vector dot R vector क्या होता है, P R cos theta, P R cos theta. तो जो एक आर से एक आर तो कट जाएगा, P cos theta upon R cube R square ही रह जाएगा। तो ऐसे हम इसको लिख सकते हैं। अब मैं यहां पर दो कंडीशन लेकर चलूंगा। पहली जो स्थिति है यहां से ही हम लिख रहे हैं, स्थिति फर्स्ट अक्ष पर। स्थिति फर्स्ट तो कौन सी है, अक्ष पर विद्युत विभव कितना होगा। तो देखो अक्ष पर जो विद्युत विभव है, तो ये जो पॉइंट P है वो कहां आ जाएगा, ये देखिए ये वाला तो स्मॉल p लिख रहा हूं मैं, ये कैपिटल P लिख रहा हूं जो कि अभिष्ट बिंदु है, ये स्मॉल p वाला है ना, ये विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है। और विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण आप जानते हैं स्मॉल p बराबर क्या होता है, Q into two ए होता है, क्लियर। अब यहां पर आप इसको क्लियर करें कि यदि ये पॉइंट P यहां होता तो ये बिंदु यहां होता तो ये अक्ष पर हो जाता, और उस स्थिति में ये जो थीटा की वैल्यू है वो कितनी हो जाती, जीरो हो जाती। थीटा की वैल्यू कितनी हो जाती, जीरो। और कोस जीरो का मान कितना होता है, एक। तो अक्ष पर, विद्युत द्विध्रुव की अक्ष पर जो विद्युत विभव होता है वो one upon four pi epsilon naught P by R square होता है। ये होता है विद्यार्थियों K P upon R square, K P upon R square. इसी प्रकार से हम दूसरी स्थिति यहां पर हम लेकर चल रहे हैं निरक्ष पर। कहां पर? निरक्ष पर। तो निरक्ष का मतलब हो गया कि इस बिंदु पर होगा। कहां होगा? ये जो बिंदु P है वो यहां आ जाएगा। यहां से जो एंगल होगा वो कितना हो जाएगा? 90 डिग्री का कोण हो जाएगा। कितना कोण हो जाएगा? 90 डिग्री का। तो थीटा बराबर अब की बार हम क्या पुट करेंगे? 90 डिग्री पुट करेंगे और कोस इसमें पुट करेंगे। यही है अपना व्यापक सूत्र, यही है। व्यापक का मतलब इसको मेन जो फॉर्मूला वो यही है, ये हर जगह यूज में होता है। तो कोस 90 की वैल्यू हो गई जीरो, तो निरक्ष पर जो विद्युत विभव है वो भी कितना हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। क्लियर? इसका मतलब ये हुआ कि निरक्ष पर, जैसे मेरी जो आप है हाथ देख रहे हैं हथेली के किसी भी बिंदु पर जो विद्युत विभव होगा वो कितना होने वाला है? सेम होने वाला है। ये एक जीरो विभव वाला पृष्ठ होता है। ये ऐसे इस पूरे के पूरे पृष्ठ के ऊपर विद्युत विभव सेम रहेगा, नियत रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। क्लियर? तो आ, किसी विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर विद्युत विभव का मान कितना होता है? शून्य होता है। विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर विद्युत विभव का मान शून्य होता है, लेकिन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य नहीं होती। देखो यहां पर मैंने आज जो वीडियो पढ़ाया है, बताया है आपको, वहां से दो चीजें मैं क्लियर करता हूं कि विद्युत द्विध्रुव का जो निरक्ष होता है उस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है के पी अपॉन में आर क्यूब. विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो क्या होती है यहां पर? यहां पर जो ई का मान है वो तो होता है के पी अपॉन आर क्यूब, और वी का जो मान है वो कितना होता है? जीरो। कि एक ऐसा बिंदु जहां पर विद्युत विभव तो शून्य है लेकिन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य नहीं है, तो वो है विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष। फिर मैं बात करता हूं, ये हमारे पास में कोई चालक गोला है या कोई भी चालक ले लीजिए आप, क्या ले लीजिए? चालक। इस चालक को स्पेशली ध्यान रखें, चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है? शून्य, जबकि विद्युत विभव जितना इसके पृष्ठ पर होता है उतना ही होता है, बराबर वी पृष्ठ पर। जितना इसके पृष्ठ पर होता है ना उतना ही इसके अंदर होता है। तो एक ऐसा जगह जहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो जीरो होती है लेकिन विद्युत विभव जीरो नहीं होता, तो वो चालक के अंदर है। कहां है? चालक के अंदर। Electric field intensity zero but electric potential does not zero. जबकि विद्युत द्विध्रुव की निरक्ष पर इसका उल्टा है, विद्युत विभव जीरो है लेकिन electric field intensity not equal to zero. Clear? अब हम बात करेंगे इक्विपोटेंशियल सरफेस की, समविभव पृष्ठ की। समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं, डेफिनेशन क्या है, डेफिनेशन की बात करेंगे।
समविभव पृष्ठ की प्रॉपर्टीज देखेंगे। समविभव पृष्ठ, चलिए हम इनको एक बार देख लेते हैं। नाम से वैसे स्पष्ट हो जाएगा कि ऐसा पृष्ठ जिस पर विभव का मान एक समान हो समविभव पृष्ठ कहलाता है, इक्विपोटेंशियल सरफेस कहलाता है। तो डेफिनेशन क्या है कि ऐसा पृष्ठ जिस पर जिस पर विद्युत विभव एक समान हो, विद्युत विभव एक समान हो, समविभव पृष्ठ कहलाता है। क्लियर? अब देखिए मैं यहां पर कुछ स्थितियों में समविभव पृष्ठ का निर्माण आपके सामने कर देता हूं। क्या है, जैसे हमारे पास में बिंदु आवेश है, ये क्या है, एक बिंदु आवेश है, और हम ये जानते हैं कि बिंदु आवेश की वजह से जो विद्युत विभव है वो के क्यू बाई आर होता है। तो इससे, इसके केंद्र से आर दूरी पर यदि हम एक गोला खींचें तो उस पूरे गोले के ऊपर विद्युत विभव का मान क्या है, वो एक समान रहेगा। इस तरीके से ये भी एक समविभव पृष्ठ है, ये भी एक समविभव पृष्ठ है, ऐसा है। तो यहां पर ये हमारे पास में इस तरीके से समविभव पृष्ठ निर्मित हो जाते हैं। ये मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस खींची है, विद्युत क्षेत्र रेखाएं निर्मित की है। ये क्या है, वन टू थ्री, ये सारे के सारे समविभव पृष्ठ हैं। जैसे यहां पर विद्युत विभव है दस वोल्ट, यहां पर है पांच वोल्ट, यहां पर तीन वोल्ट। जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगी विद्युत क्षेत्र की दिशा में विभव डिक्रीज होता जाएगा। तो यहां से हम इधर चल रहे हैं तो विद्युत विभव डिक्रीज होगा, लेकिन इस पूरे पृष्ठ के ऊपर विद्युत विभव एक समान रहेगा, इस पूरे पृष्ठ के ऊपर विद्युत विभव एक समान रहेगा, इस पूरे पृष्ठ के ऊपर विद्युत विभव एक समान रहेगा। क्लियर? तो इन पृष्ठों को हम समविभव पृष्ठ कहते हैं, इक्विपोटेंशियल सरफेस कहा जाता है। क्लियर? मैं यहां पर स्पष्ट कर दूं कि जो समविभव पृष्ठ हैं वो विद्युत क्षेत्र रेखाओं के लंबवत होता है। ये जो मैंने आपको ये लाइनें आपको एरो वाली दिखाई है, ये विद्युत क्षेत्र रेखाएं दिखाई है जो कि इनके परपेंडिकुलर होती है। जैसे मैं एक समान विद्युत क्षेत्र की बात करूं तो उनके लिए जो समविभव पृष्ठ है वो इस तरीके से खींचे जाएंगे।
ऐसे ये हमारे पास में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं। ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन मैंने दिखाई है, ये दूसरी दिखाई है। इसी प्रकार से ये एक अन्य विद्युत क्षेत्र रेखा है, ये एक अन्य विद्युत क्षेत्र रेखा है। इस तरीके से हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को शो कर रहे हैं। ये जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं हैं वो एक समान विद्युत क्षेत्र को प्रदर्शित कर रही है और इस एक समान विद्युत क्षेत्र के ठीक लंबवत दिशा में खींचा गया जो पृष्ठ होता है वो समविभव पृष्ठ होता है, इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है। क्लियर? अब देखिए मैं बात करता हूं यहां पर समविभव पृष्ठ की कुछ प्रॉपर्टीज, समविभव पृष्ठ के गुण। तो देखिए कौन कौन से गुण हैं समविभव पृष्ठ के। समविभव पृष्ठ के गुण, तो देखिए समविभव पृष्ठ के गुण में पहला गुण तो है कि समविभव पृष्ठ के ऊपर विभव एक समान रहता है। विभव क्या रहता है? विभव एक समान, या हम कह सकते हैं कि विभव नियत रहता है। विभव क्या रहता है? नियत। दूसरा क्या है कि समविभव पृष्ठ के दो बिंदुओं के मध्य का जो विभवांतर है वो शून्य होता है। आप कोई से भी दो बिंदु ले लीजिए, एक समविभव पृष्ठ के ऊपर पूरे पृष्ठ के ऊपर विद्युत विभव सेम रहेगा, तो दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर जीरो हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। क्लियर? तीसरा देखें, किसी आवेश को एक बिंदु से एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य W बराबर Q into V A minus V B, और वी ए माइनस ए और बी के बीच का विभवांतर है, तो किया गया कार्य भी जीरो होगा। जैसे मान लीजिए किसी आवेश को हम बिंदु ए से बिंदु बी पर लेकर जा रहे हैं, तो ए से बी तक ले जाने में किया गया कार्य क्या होगा? शून्य होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि समविभव पृष्ठ पर किसी आवेश को एक जगह से दूसरे जगह पर ले जाने में कोई काम नहीं करना पड़ता, आवेश अपने आप चले जाते हैं। क्लियर? फिर हम आगे बढ़ते हैं। अगली जो प्रॉपर्टी है कि दो समविभव पृष्ठ कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करते। दो समविभव पृष्ठ कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करते। समविभव पृष्ठ आपस में काटते नहीं है। क्यों नहीं काटते? कि एक समविभव पृष्ठ है उसके ऊपर विभव का मान फिक्स है, दूसरा समविभव पृष्ठ है उसके ऊपर विभव का मान फिक्स है, और दोनों यदि काट रहे हैं तो कटान बिंदु पर जहां पर वो दोनों एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं उस बिंदु पर विद्युत विभव के दो मान होंगे, और ऐसा पॉसिबल नहीं है, एक जगह पर एक ही मान संभव है।
क्लियर? तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि दो समविभव पृष्ठ एक, एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर दें, एक दूसरे को काट दें। क्लियर? आगे बढ़ते हैं अगले बिंदु की ओर कि जो चालक का पृष्ठ होता है वो समविभव पृष्ठ होता है। चालक का पृष्ठ कैसा है? चालक का पृष्ठ समविभव पृष्ठ होता है। चालक का जो पृष्ठ होता है वो कैसा है? समविभव पृष्ठ होता है। एक और प्रॉपर्टी देखें कि समविभव पृष्ठ और विद्युत क्षेत्र रेखाएं दोनों एक दूसरे के लंबवत होती है, परपेंडिकुलर होती है। विद्युत क्षेत्र रेखाएं समविभव पृष्ठ के लंबवत बाहर निकलती है, लंबवत होती है। क्लियर? तो मुझे उम्मीद है कि जो इक्विपोटेंशियल सरफेस से रिलेटेड जो कुछ भी तथ्य थे वो आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अब मैं इस वीडियो के अंत में यहाँ पर कुछ ऐसी स्थितियां लेकर चलूंगा कि संकेंद्रीय गोलों के कारण, किसकी वजह से? संकेंद्रीय गोलों के कारण से उनके पृष्ठों के ऊपर विद्युत विभव क्या होगा वो हम यहां पर देख लेते हैं, समझ लेते हैं। अपनी जो हेडिंग है वो क्या है, देखिए, संकेंद्रीय गोलों के कारण से विद्युत विभव। संकेंद्रीय गोलों के कारण विभव, ठीक है। मैं यहां पर दो अलग-अलग स्थितियों के अंदर हम देखेंगे। सबसे पहली जो स्थिति है, पहली स्थिति देखें, ये हमारे पास में एक गोला है। इस गोले की रेडियस है हम आर वन लेकर चलेंगे, आवेश क्यू वन लेकर चलेंगे। ये एक दूसरा गोला है, ये भी हमारे पास में एक चालक गोला ही है। ये हमारे पास में एक गोला है जिसकी रेडियस है आर वन. ये हमारे पास में दूसरा गोला है जिसकी रेडियस है are to. इसके ऊपर आवेश है क्यू वन, इस पर आवेश है क्यू टू। हम इस गोले को नाम दे देते हैं ए, इसको नाम दे देते हैं बी। ए और बी के पृष्ठ पर विद्युत विभव हमें फाइंड आउट करना है। चलिए देख लेते हैं ए पर। सबसे पहले तो किस पर देख लेते हैं, ए पर। इन चीजों को क्लियर कर लेना।
देखो ए पर जो विभव होगा वो इस खुद ए गोले की वजह से और इस दूसरे वाले गोले बी की वजह से, दो गोले हैं, खुद इस ए गोले की वजह से भी ए पर विभव उत्पन्न होगा और इस बी की वजह से भी ए पर विभव उत्पन्न होगा। तो ए प्लस बी दोनों के कारण से विद्युत विभव होगा। चलिए देख लेते हैं, खुद ए गोले के कारण से ए पर विद्युत विभव कितना होगा, तो के क्यू वन बट्टे में आर वन, क्योंकि इस खुद गोले की इसका आवेश कितना क्यू वन, रेडियस कितनी आर वन। फिर इस गोले के कारण से, इस गोले की वजह से इसके पृष्ठ के ऊपर, सॉरी इस पृष्ठ के ऊपर विद्युत विभव होता है, यहां पर के क्यू टू बट्टे में are to ये होता है। ठीक है, जितना इसके पृष्ठ पर होता उतना ही अंदर होगा, इस बिंदु पर भी इस पर भी। तो जित इसके पृष्ठ पर है के क्यू टू अपॉन में are to, तो अंदर भी इसके इस पृष्ठ के ऊपर भी इतना ही होगा। तो ए गोला है उसके ऊपर विद्युत विभव का मान यह होगा K Q one upon R one plus K Q two upon R two. Clear. इसी प्रकार से हम देख लेते हैं बी पर। बी पर जो विद्युत विभव उसको हम लिख रहे हैं वी बी। बी पर जो विद्युत विभव कितना होगा, गोले ए के कारण से, तो के क्यू वन, यहां पर विद्युत विभव देख रहे हैं तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस है are to, तो K Q one upon R two, फिर प्लस में बी गोले के कारण से तो K Q two upon R two, क्योंकि दूसरा गोला है बी वाला गोला है उसके कारण से उसके पृष्ठ के ऊपर K Q two upon R two होगी। तो मुझे उम्मीद है ये वाली जो कंडीशन है वो आपको अच्छे समझ में आ गई। अगली कंडीशन देखें, यदि तीन सकेंद्रीय गोले हैं, जैसे हमने यहां पर दो दिखाए हैं, वैसे के वैसे ही कितने हैं, तीन। ये एक गोला, यदि आपको एक का समझ में आ गया तो तीन का भी आ जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, आराम से आ जाएगा। इसकी रेडियस है आर वन, इसकी रेडियस है are to, इसकी रेडियस है आर थ्री. इस एक के ऊपर आवेश है क्यू वन, इस पर आवेश क्यू टू, इस पर आवेश क्यू थ्री। इसको नाम देता हूं मैं ए, इसको बी और इसको सी। ए बी सी नाम हमने दे दिए हैं। ए पर, ए पर जो विभव है वो क्या होगा, खुद ए की वजह से तो K Q one upon R one, फिर बी की वजह से, बी की वजह से जितना इसके पृष्ठ पर है उतना ही इसके अंदर होगा, तो K Q two upon R two, और सी के कारण से जितना इसके पृष्ठ पर है उतना ही अंदर ए पर होगा, तो के क्यू थ्री बट्टे में आर थ्री. इसी प्रकार से मैं बात करूं बी पर, तो वी बी बराबर के देखो ए की वजह से यहां पर तो के क्यू वन और यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो है are to, फिर प्लस में के दो बी की वजह से बी पर ही तो K Q two upon R two, फिर प्लस में सी की वजह से बी पर तो के जितना इसके पृष्ठ पर होता उतना ही अंदर होगा, तो पृष्ठ पर K Q three upon R three है उतना ही बी पर होगा। इसी प्रकार से सी पर कितना होगा, V C equal to A की वजह से K Q one upon R three, B की वजह से K Q two upon R three, C की वजह से के क्यू थ्री बट्टे में आर थ्री। ये हो गया, समझ आ जाना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए। फिर आप देखें अगली स्थिति, जैसे मान लीजिए आपके पास में दो ही गोले हैं और उनमें से कोई सा एक गोला भूसंपर्कित है। चले मैं यहां पर, ये हमारे पास में एक गोला है, ये हमारे पास में यहां पर दूसरा गोला है। इस गोले को नाम दे, इसकी रेडियस है आर वन, इसकी रेडियस है are to, इस पर आवेश है क्यू वन, इस पर आवेश है क्यू टू। देखो एक बार हम आवेश कंसीडर नहीं करेंगे, मैं यहां से इसको भू संपर्कित कर देता हूं, कंडीशन ही हमारी यही है। और अंदर वाला जो गोला है इसको हमने Q आवेश दे दिया, प्लस में Q। तो देखो मैं आपको बता दूं कि ये जो गोला है इसके अंदरूनी पृष्ठ पर माइनस क्यू आवेश प्रेरित हो जाएगा, बाहर वाले पृष्ठ के ऊपर प्लस क्यू आवेश प्रेरित हो जाएगा। और जो बाहर वाला आवेश है वो भू से जुड़ा हुआ है, जमीन से जुड़ा, इसलिए ये ग्राउंड में चला जाएगा। तो जो छोटा गोला है ए जिसका नाम हम दे रहे हैं, उस पर आवेश है प्लस क्यू और बी पर आवेश है माइनस क्यू। ठीक है, जो हमने ए को आवेश दिया उसका विपरीत प्रकृति वाला आवेश इसके अंदरूनी पृष्ठ पर क्रिएट होगा और इसका विपरीत वाला इसके बाहरी पृष्ठ पर क्रिएट होगा। और बाहरी जो आवेश है वो कहां चला गया, ग्राउंड में चला गया, भू संपर्कित है, इस वजह से। अब मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि यदि जमीन से जुड़ा हुआ है और जमीन का जो विभव है वो जीरो होता है, भूमि का विभव कितना है, जीरो, तो बिंदु जो बी है या गोला जो बी है उसका विभव भी जीरो होगा। गोले बी का विभव कितना होगा, जीरो होगा। चलिए देख लेते हैं, क्लियर कर लेते हैं इन चीजों को। यहां पर ए पर, ए पर विभव कितना होगा, तो ए पर जो विभव है वी ए खुद ए की वजह से, तो के क्यू बट्टे में आर वन, के क्यू बट्टे में आर वन. फिर बी की वजह से के, क्योंकि बी के ऊपर है माइनस क्यू, तो ये माइनस क्यू, और इसके पृष्ठ पर जितना होगा उतना ही अंदर होगा, तो पृष्ठ की जो त्रिज्या है वो है are to. तो ये आ गया ए पर, ये किस पर आ गया है, ए पर, क्लियर। फिर बी पर, बी पर जो विभव है वो खुद ए की वजह से, तो के क्यू, क्योंकि इसके ऊपर प्लस क्यू है, बट्टे में are to, फिर माइनस में के क्यू अपॉन are to, ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो विद्यार्थियों यहां तक जो मैंने आपको थ्योरी पढ़ाई है, मुझे उम्मीद है यह आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गई होगी। अब मैं आज का जो हमारा वीडियो है इस पर आधारित कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपके सामने रखता हूं, एक एक करके उनको सॉल्व करेंगे। चलिए देखेंगे, एक बार इन सबको हटा देते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, ये वाला क्वेश्चन देखेंगे कि दो बिंदु P एवं Q के विभव 10 वोल्ट और माइनस चार वोल्ट पर रखे जाते हैं, तो 100 इलेक्ट्रॉनों को P से Q तक ले जाने में किया गया कार्य क्या होगा। देखो P से Q तक ले जाने में किया गया कार्य, कार्य बराबर होता है आवेश इंटू विभवांतर। Then यहां से क्या आ जाएगा हमारे पास में, कार्य W is equal आवेश इंटू दोनों बिंदुओं के मध्य का विभवांतर। तो कहां से कहां पर लेकर जाया जा रहा है, P से Q पर, तो बिंदु अंतिम बिंदु का विभव माइनस प्रारंभिक बिंदु का विभव। Q का मान कितना है, 100 इलेक्ट्रॉन है, तो 100 इंटू एक इलेक्ट्रॉन का आवेश, तो 100 100 और एक इलेक्ट्रॉन का जो आवेश है वो है माइनस में एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, और वी क्यू बिंदु Q का विभव माइनस में चार, बिंदु P का विभव माइनस का साइन तो है ही ये फॉर्मूले में, P का जो विभव है वो है 10, तो कितना आ जाएगा हमारे पास में, देखो यहां से माइनस का चार माइनस का दस तो माइनस का चौदह, यहां से माइनस माइनस तो हो जाएगा प्लस चौदह को जब आप सोलह से गुणा करेंगे देन यहां से आपको चौदह को छह से गुणा करेंगे तो चौरासी, चौदह को एक से गुणा करेंगे चौदह और आठ कितना हो गया बाईस, तो बाईस पॉइंट चार आएगा। कितना आएगा? बाईस पॉइंट चार, और दस की घात यहां से हमारे पास में माइनस में सत्रह रह जाएगी, तो बाईस पॉइंट चार गुणा दस की घात माइनस सत्रह जूल रह जाएगा। क्लियर? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि किसी भी बिंदु एक्स वाई जेड, ये सारे के सारे मीटरों में दे रखे हैं, विद्युत विभव V बराबर फोर एक्स स्क्वायर वोल्ट द्वारा दिया जाता है, तो बिंदु एक मीटर जीरो दो मीटर पर विद्युत क्षेत्र वोल्ट पर मीटर में क्या होगा? क्लियर? क्वेश्चन समझ में आ जाना चाहिए। तो देखो विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है ई वेक्टर बराबर होती है E X I K plus E Y J K plus E Z K cap, यही होती है। और E X E Y E Z इन तीनों की वैल्यू अब यहां पर हम फाइंड आउट कर लेते हैं। क्या है देखिए, यहां से आप ध्यान देंगे ई एक्स तो क्या होगा, माइनस में डेल वी अपॉन में डेल एक्स, तो माइनस में del by del x, V की जो वैल्यू है वो है फोर एक्स स्क्वायर, तो माइनस में फोर एक्स स्क्वायर का आप डिफ्रेंशिएशन करोगे तो टू एक्स, तो माइनस का एट एक्स आ जाएगा, माइनस एट एक्स। इसी प्रकार से हम ई वाई, तो माइनस में del V upon del Y, तो माइनस में वी की जो वैल्यू है वो है फोर एक्स स्क्वायर, आप डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं वाई के रेस्पेक्ट, यहां पर है फोर एक्स स्क्वायर, तो फोर एक्स स्क्वायर का वाई के रेस्पेक्ट डिफ्रेंशिएशन करोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, तो ये आ गया जीरो। इसी प्रकार से ई जेड कितना आ जाएगा, माइनस में del V by del Z, तो ये माइनस में डेल बाय डेल जेड, और ये है फोर एक्स स्क्वायर, तो एक्स के रेस्पेक्ट जेड के रेस्पेक्ट एक्स का करोगे तो जीरो हो जाएगा, तो ये दोनों पद जीरो हो गए, ई एक्स की वैल्यू माइनस में एट एक्स आ जाएगी। तो क्या आ जाएगा हमारे पास में, ई एक्स की जो वैल्यू है वो माइनस में एट एक्स आई केप, फिर ये तो जीरो और ये भी जीरो। हमारे को कौन से बिंदु पर पूछा है, अक्स का मान तो है ये, वाई का मान और ये जेड का मान। तो देखिए हमारे पास में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आ रही है उसमें केवल अक्स का पद आ रहा है और अक्स का मान है एक, तो यहां पर हम पुट कर देंगे तो E vector equal to minus में आठ गुणा एक आई केप, तो ये आ गया माइनस में एट आई केप, ये वोल्ट पर मीटर में ही आ रहा है। तो देखिए ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमें आठ इकाई मिल गई है और ऋणात्मक अक्ष अक्षित दिशा में मिली है। ये माइनस में आई केप क्या बता रहा है कि ऋणात्मक अक्ष अक्षित दिशा में विद्युत क्षेत्र है। क्लियर? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
कि एक पाँच सेमी त्रिज्या के खोखले गोले को 10 वोल्ट तक आवेशित किया जाता है तो गोले के केंद्र पर विभव कितना होगा। इस क्वेश्चन को क्लियर कर लें कि ये हमारे पास में एक गोला है, इस गोले की जो रेडियस है वो है पाँच सेमी और इस गोले का जो विभव है वो हमारे पास में दे रखा है 10 वोल्ट। तो हमारे को इसके केंद्र पर विभव पूछा है, केंद्र पर विभव का मान कितना होता है। तो मैं आपको यहां पर क्लियर कर दूं, जितना उसके पृष्ठ पर होता है। देखो खोखला गोला है, खोखला गोला हो, चालक गोला हो, गोलीय कोश हो, गोलीय खोल हो, तो जितना उसके पृष्ठ पर विभव होता है उतना का उतना ही उसके अंदर सभी बिंदुओं पर होता है। तो उसके केंद्र पर भी पृष्ठ के बराबर ही होगा। पृष्ठ के ऊपर कितना, 10 वोल्ट, तो इसके केंद्र पर भी कितना होगा, 10 वोल्ट ही होगा। यदि यहां पर खोखले गोले के स्थान पर कोई कुचालक गोला आ जाता, कुचालक गोला आ जाता, तो जितना इसके पृष्ठ पर होता है केंद्र पर उसका 1.5 गुणा होता है। जितना केंद्र पर है उसका 1.5 गुणा उसके केंद्र पर होगा। तो हालांकि इस क्वेश्चन के हिसाब से केंद्र पर जो विभव है वो 10 वोल्ट आएगा। कितना आएगा, 10 वोल्ट। क्लियर। अगला जो हमारा क्वेश्चन है उसके लिए एक चित्र में प्रदर्शित, तो चित्र मैं आपके सामने रख देता हूं। ये हमारे पास में एक चित्र है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, यहां पर एक पॉइंट P है जिसके कोऑर्डिनेट A zero है, यहां पर पॉइंट है B जिसके कोऑर्डिनेट जीरो बी है, यहां स्मॉल क्यू आवेश रखा हुआ है। अब देखिए क्वेश्चन को पढ़ लीजिए कि चित्र में प्रदर्शित अक्ष वाई अक्ष के केंद्र O पर एक आवेश प्लस क्यू, तो यहां पर प्लस क्यू आवेश रखा हुआ है। सीधी रेखा के अनुदिश आवेश Q को A से B तक ले जाने में किया गया कार्य क्या होगा। A से हम कहां ले जा रहे हैं, B। अंतिम बिंदु कौन सा है, B है। प्रारंभिक बिंदु कौन सा है, A है। तो देखिए कार्य बराबर क्या हो जाएगा, कार्य बराबर जिस आवेश को आप लेकर जा रहे हैं, तो आवेश कैपिटल Q को लेकर जा रहे हैं, फिर अंतिम बिंदु का विभव माइनस प्रारंभिक बिंदु का विभव, तो A पर विभव, यह है B पर विभव, तो कैपिटल Q B पर विभव तो कितना होगा, इस आवेश की वजह से यहां पर जो विभव होगा तो K Q बट्टे में यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है यह है B, यहां से यहां तक की जो दूरी है वो क्या है, B, और ये वाली जो डिस्टेंस है कोऑर्डिनेट देखकर पहचान लीजिए कि ये तो डिस्टेंस A है और ये डिस्टेंस क्या है, B है। क्लियर। तो के क्यू अपॉन बी फिर माइनस के क्यू अपॉन ए।
ये आ गया हमारे पास में, तो ये आ गया है K small Q capital Q into में एक बट्टे में बी माइनस एक बट्टे में ए, ये आ जाएगा हमारे पास में डब्ल्यू वर्क डन। ठीक है, क्लियर हो जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि यदि एक समबाहु त्रिभुज के तीनों शीर्षों पर two Q Q minus Q आवेश स्थित है तो त्रिभुज के केंद्र पर विद्युत विभव कितना होगा। क्वेश्चन को एक बार समझ लीजिए कि समबाहु त्रिभुज दे रखा है, ऐसा हमें एक ट्रायंगल दे रखा है, इसकी ये वाली भुजा हम L consider कर लेते हैं, तो तीनों ही भुजाएं क्या होगी, L के बराबर ही होगी। तीनों शीर्षों के नाम हमने A B C दे दिए हैं। इसके ऊपर आवेश मौजूद है टू क्यू, इस पर आवेश है Q और इस पर आवेश है माइनस में Q, और इनका जो केंद्र है, केंद्रक है, वो इनके माध्यिकाओं का प्रतिच्छेद बिंदु होगा, यहां मौजूद है। तो देखिए यहां से इसके शीर्ष से केंद्रक की जो समबाहु त्रिभुज के अंदर जो डिस्टेंस होती है ये सेम होती है, ये डिस्टेंस क्या होती है, सेम। तो बिंदु P पर विभव, बिंदु P पर विभव तो एक के कारण से ये वाली जो डिस्टेंस है वो मैं स्मॉल a consider कर लेता हूं, तो A पर जो मौजूद आवेश है उसकी वजह से तो K टू क्यू अपॉन में A, फिर प्लस में इसकी वजह से यहां पर K Q अपॉन में A, इसकी वजह से माइनस में माइनस में के क्यू, ये देखो मैंने माइनस का साइन इस आवेश के कारण से लिया है, बट्टे में भी ए, तो ये तो कट जाएगा, तो वीपी बराबर क्या आ जाएगा, के टू क्यू अपॉन में ए, ये आएगा विद्युत विभव। क्लियर, स्पष्ट हो जाना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछते तो इन दोनों की वजह से इधर होती के टू क्यू अपॉन में ए स्क्वायर, इसकी वजह से इधर होती, इनकी डायरेक्शन तो देखो अलग अलग होती, हालांकि फिर मान हम इस तरीके से नहीं लिख सकते क्योंकि उनमें सदिश योग होता, और इसकी वजह से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो इधर होती। इन दोनों का परिमाण सेम होता और इसका परिमाण है वो इन दोनों का दुगुना होता। तो वहां पर हम ज्ञात करते और क्या उस कंडीशन में। कुछ क्वेश्चंस और देख लेते हैं। चलिए यहां से इनको एक बार हटा देता हूं, नए क्वेश्चन लेते हैं। चलिए इसमें पहला क्वेश्चन देखिए कि दो आवेश प्लस छः माइक्रोकुलाम तथा माइनस चार माइक्रोकुलाम को पंद्रह सेमी की दूरी पर रखा जाता है, एक के दाएं से कितनी दूरी पर विभव शून्य होगा? एक के दाईं ओर, तो दाईं ओर इस तरफ हो गया। देखो मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो ए है इसके ऊपर जो आवेश है वो धनात्मक वाला आवेश है, छह माइक्रो कूलाम है, ये छह माइक्रो कूलाम और यहाँ पर माइनस में चार माइक्रो कूलाम। तो इसके दाईं ओर तो देखो एक तो अनंत पर तो विद्युत विभव जीरो होता ही है, तो एक आंसर तो इसका है अनंत। और कौन सा हो सकता है वो हम देख लेते हैं। क्या इनके बीच में भी विद्युत विभव जीरो हो सकता है? तो हाँ हो सकता है। इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो है पंद्रह सेमी। कितनी है? मैं यहां से अक्ष दूरी पर विद्युत विभव कितना ले लूं? जीरो ले लूं। तो देखो क्या आ जाएगा, बीच वाली डिस्टेंस फाइंड आउट कर लेते हैं। इस बिंदु पर विद्युत विभव जीरो होने का मतलब हो गया इस धनावेश के कारण से विद्युत विभव तो के क्यू वन बट्टे में अक्स प्लस के क्यू टू बट्टे में पंद्रह माइनस एक्स बराबर जीरो। तो यहां से जो के है वो जीरो में चला जाएगा। क्यू वन की जो वैल्यू है वो है छह गुणा दस की घात माइनस छह बट्टे में एक्स प्लस माइनस चार गुणा दस की घात माइनस छह, तो ये माइनस का साइन आ गया। फिर बट्टे में पंद्रह माइनस एक्स बराबर कितना जीरो, ये माइनस का साइन यहां क्रिएट हो गया। हालांकि दस की घात माइनस छह जीरो में चली जाएगी। इसको बराबर के दूसरी तरफ ले जाएंगे तो छह बट्टे में एक्स बराबर चार बट्टे में पंद्रह माइनस एक्स, पंद्रह माइनस एक्स को इधर गुणा कर दीजिए, ये हमारे पास में कितना आ गया नब्बे माइनस छह एक्स बराबर चार एक्स, तो ये आ गया हमारे पास में दस एक्स बराबर नब्बे, एक्स बराबर आ गया नौ सेमी। तो यहां से एक तो अनंत पर हो गया, एक यहां से नौ सेमी के ऊपर विद्युत विभव कितना हो गया जीरो हो गया। ठीक है, एक स्थिति और लेता हूं मैं कि यहां से जैसे मान लीजिए कि अक्ष दूरी पर इस बिंदु पर भी विद्युत विभव कितना हो गया जीरो हो गया। तो इस स्थिति के अंदर क्या हो जाएगा, यहां से इस आवेश की वजह से विभव तो के छह गुणा दस की घात माइनस छह, यहां से यहां तक की डिस्टेंस पंद्रह, पंद्रह और ये वाली डिस्टेंस हो जाएगी पंद्रह प्लस एक्स, फिर माइनस में के इसकी वजह से, तो इसकी वजह से के माइनस में चार, तो ये माइनस का चार गुणा दस की घात माइनस छह बट्टे में यहां से यहां तक की डिस्टेंस अक्ष है बराबर में जीरो, के जीरो में चला गया, दस की घात माइनस छह जीरो में चली गई, तो छह बट्टे में पंद्रह प्लस एक्स बराबर के उस तरफ ले जाएंगे तो ये प्लस में हो जाएगा चार बट्टे में एक्स, ये इधर गुणा हो जाएगा छह एक्स बराबर पंद्रह प्लस एक्स इंटू में चार, छह एक्स बराबर आ जाएगा साठ प्लस चार एक्स, दो एक्स बराबर आ जाएगा साठ और एक्स बराबर आ जाएगा साठ बट्टे में दो बराबर तीस सेमी, कितना आ जाएगा तीस सेंटीमीटर। क्लियर हो जाना चाहिए। तो ये तीन डिस्टेंस आ गई है।
नौ सेमी, तीस सेमी और अनंत पर विद्युत विभव कितना है, जीरो है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है कि एक बिंदु एक्स वाई जेड पर विद्युत विभव V बराबर माइनस में x square y minus x z cube plus four है, तो इस बिंदु पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या है। तो सबसे पहले तो हम ई एक्स ज्ञात कर लेते हैं, माइनस में डेल वी अपॉन में डेल एक्स, तो माइनस इसका एक्स के रेस्पेक्ट डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं, तो इसका तो क्या हो जाएगा माइनस में दो एक्स वाई, इसका हो जाएगा माइनस दो एक्स, तो ये माइनस का पड़ा ही है, और फिर इस अक्ष का होगा तो वो हो जाएगा एक, तो माइनस में जेड क्यूब चार का हो जाएगा जीरो। इसी प्रकार से ई वाई तो माइनस में डेल वी अपॉन में डेल वाई, तो माइनस में वाई के रेस्पेक्ट करेंगे तो माइनस में एक्स स्क्वायर, बाकी का क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, तो प्लस में एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसी प्रकार से ई जेड बराबर क्या हो जाएगा माइनस में del V upon del Z बराबर जेड के रेस्पेक्ट करेंगे तो ये जीरो ये जीरो ये कितना रह जाएगा माइनस में x into three Z square. Clear, ये हो जाएगा minus minus plus three x Z square. यहां दोनों से माइनस कॉमन लेंगे, ये माइनस से गुणा हो जाएगा तो दो x y plus z cube. कुल जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है E X I K plus E Y J K plus E Z K K क्या आ जाएगी, ई एक्स की वैल्यू वो पड़ी ऊपर ही ऊपर two x y plus z cube I K plus E Y की value x square J K plus E Z की value three x Z square K K. ये हमारे पास में इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी आ गई है। यदि आपको यहां पर बिंदु के कोऑर्डिनेट दिए हुए होते कि जैसे मान लो कि एक एक दे दिया, जीरो जीरो एक दे दिया, ए जीरो एक एक दे दिया, कुछ भी दे सकते हैं, तो उसमें आपको बाद में ये फाइंड आउट करने के पश्चात एक्स वाई जेड की वैल्यू जीरो एक एक या जो भी दी हुई है वो आपको पुट करनी होगी। ठीक है, क्लियर।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्या है क्वेश्चन अगला कि किसी बिंदु आवेश से एक निश्चित दूरी पर विद्युत क्षेत्र 500 वोल्ट प्रति मीटर तथा विद्युत विभव 300 वोल्ट है, तो ये निश्चित दूरी क्या है? बिंदु आवेश के कारण से विद्युत विभव के क्यू बाई आर, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता K Q by R square, V का मान हमें दे रखा है 3000 वोल्ट, ई का जो मान है वो हमें दे रखा है 500 वोल्ट पर मीटर। तो यहां से हम V बट्टे में E निकाल लेते हैं। तो V बट्टे में E निकालेंगे तो K Q बट्टे में R, K Q बट्टे में आर स्क्वायर बराबर 3000 बट्टे में 500। तो यहां से सब कुछ कट जाएगा, आर रह जाएगा और यहां से भी 6 आ जाएगा, तो 6 मीटर आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा? 6 मीटर। इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन देखिए कि त्रिज्या R1 तथा R2 के दो आवेशित गोलों का पृष्ठ आवेश घनत्व समान है, तो इनके विभवों का अनुपात क्या होगा? हमारे पास में दो गोले हैं और दोनों की रेडियस हमें दे रखी है, पृष्ठ आवेश घनत्व समान दे रखे हैं, इनके विभवों का अनुपात हमें पूछा गया है। तो देखिए किसी गोले के कारण से विद्युत विभव ये होता है के क्यू बट्टे में आर, तो K Q one upon R one, K Q two upon R two, ये आ गया हमारे पास में क्यू वन बट्टे में क्यू टू इंटू में are to बट्टे में आर वन। क्यू वन पहले गोले का पृष्ठ आवेश घनत्व है, तो आवेश घनत्व बराबर क्या होता है? देखो आवेश घनत्व सिग्मा बराबर आवेश बट्टे में क्षेत्रफल, आवेश बट्टे में क्षेत्रफल, तो Q बराबर सिग्मा इंटू क्षेत्रफल पुट करना है, सिग्मा इंटू क्षेत्रफल। तो यहां से आप ध्यान दें V1 upon V two बराबर Q1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो सिग्मा उसका क्षेत्रफल four pi R one square into R two पड़ा ही है। Q2 का मान कितना है, sigma into four pi R two का square into R one. Sigma four pi से सिग्मा फोर पाई कैंसिल हो गया, एक आर वन से एक आर वन कैंसिल हो गया, एक are to से एक are to भी कैंसिल हो गया, तो आर वन बट्टे में are to रह जाएगा। We one बट्टे में we to बराबर क्या आ जाएगा, आर वन बट्टे में are to, जब पृष्ठ आवेश घनत्व इक्वल हो, बराबर हो। तो ये थे कुछ क्वेश्चन जो कि विद्युत विभव पर आधारित थे और ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने ELECTRIC POTENTIAL से रिलेटेड सारे के सारे बिंदु क्लियर करने का प्रयास किया है और मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये सारे के सारे जो बिंदु हैं, टॉपिक है, वो अच्छे से समझ में आए होंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे जिसमें हम विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में चर्चा करेंगे, विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।